नमस्कार, मैं गोविंद मीणा, Kendriya Vidyalaya Jetpur. इस वीडियो में हम क्लास सेवन्थ की ज्योग्राफी के chapter number three our changing earth को स्टडी करेंगे। इस चैप्टर में जो हमारे टॉपिक रहेंगे वो इस तरीके से रहेंगे कि सबसे पहले जो हमारी अर्थ में जो लैंड फॉर्म में जो चेंजेस होते हैं, जैसे हमें जो माउंटेन्स दिखते हैं, प्लेटू दिखते हैं, प्लेन्स दिखते हैं, रिफ्ट वैलीज दिखती है, तो ये कैसे बनते हैं, तो यही जो है ना इस, इस चैप्टर में हम सीखेंगे। तो देखो, इसके पीछे दो फोर्सेज काम करती है, एक एंडोजेनिक फोर्स और एक एक्सोजेनिक फोर्स। तो इंट्रोडक्शन में हम एंडोजेनिक फोर्स और एक्सोजेनिक फोर्स के बारे में जानेंगे। फिर जैसे जो सेकंड टॉपिक होगा हमारा एंडोजेनिक फोर्स होगा। इंडो का मतलब होता है इन या इनर, और जेनिक का मतलब होता है फोर्स, यानी एक प्रकार से जेनिक मतलब जो जिसकी उत्पत्ति होती है, जिसका ओरिजिन होता है। तो अंदर से लगने वाला जो फोर्स है ना, उसको कहा जाता है एंडोजेनिक फोर्स या अंतर्जातीय बल। तो इससे जो अर्थ का जो सरफेस है उसमें वोल्केनो आता है, अर्थक्वेक आता है, तो इनके बारे में हम डिटेल से जानेंगे। फिर इसके बाद जो थर्ड टॉपिक होगा एक्सोजेनिक फोर्स होगा हमारा। अर्थ में जो सरफेस होता है, सरफेस में एयर यानी हवा, वाटर, सी वेव्स, आइस, इन सबसे भी क्या होता है, जैसे ही नीचे, जैसे मान लो एंडोजेनिक फोर्स से कोई माउंटेन बन गया है ना, एंडोजेनिक फोर्स से कोई माउंटेन बन गया, उसी टाइम उसी समय पे क्या होता है कि जैसे वो अर्थ सरफेस में आता है ना, तो रिवर वेव्स, आइस और जो विंड होती है ना, उसकी कटाई करना शुरू कर देते हैं। तो एक्सोजेनिक वो फोर्स होते हैं जो अर्थ के सरफेस में लगते हैं। एक्सो का मतलब होता है आउटर और जेनिक का मतलब होता है ओरिजिन। तो एक्सोजेनिक फोर्स क्या हो गया, बहिर्जातीय बल। तो देखो, इसमें हम वर्क ऑफ रिवर को देखेंगे कि रिवर कैसे एक माउंटेन से निकल के मैदानों में आती है, प्लेन्स में आती है, फिर वो मिनांडर बनाती है, फिर ऑक्सबो लेक बनाती है, फिर लास्ट में वो डेल्टा के रूप में किसी नदी में मिल जाती है या समुद्र में मिल जाती है। इसके बाद हम जो सी है, समुद्र, समुद्र की जो वेव्स होती है उससे भी कई सारे लैंड फॉर्म्स बनते हैं, उनको भी जानेंगे। इसके बाद जो आइस होती है, आइस भी क्या करती है, धीरे धीरे मूव करती रहती है। तो आइस से भी जो लैंड फॉर्म बनेंगे ना, उनके बारे में भी हम जानेंगे। लास्ट में हम जो विंड से बनने वाले जो लैंड फॉर्म है उनको स्टडी करेंगे। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन है, सभी को अपनी जो सेवन्थ क्लास की ज्योग्राफी की टेक्स्ट बुक है वो साथ में ले लेनी है, साथ ही साथ में वीडियो को पॉज करके इनको पढ़ लेना है। तो देखो, जो अर्थ की क्रस्ट है ना, वो कई सारी जो सेवरल लार्ज एंड जो स्मॉल, बड़ी और छोटी छोटी प्लेट से बनी हुई है। देखिए, हमारी जो अर्थ है ना, वो इन प्लेट्स में बटी हुई है। जैसे ये जो प्लेट है ना, ये है अफ्रीकन प्लेट, और ये जो प्लेट है जिसमें इंडिया का मैक्सिमम पार्ट है वो है इंडियन प्लेट। यानी जो क्रस्ट है ना अर्थ की, अर्थ की जो क्रस्ट है, देखो जो ये जैसे इससे पहले वाले चैप्टर में हमने स्टडी किया था कि अर्थ का जो इंटीरियर है, इनसाइड जो अर्थ है, सबसे ऊपर क्रस्ट है, फिर मेंटल है, फिर कोर है। तो जो क्रस्ट है ना, क्रस्ट के नीचे अपर मेंटल में क्या है, मैग्मा है। तो उस मैग्मा के ऊपर ये सभी प्लेट्स तैरती रहती है, फ्लोटिंग करती रहती है ये सारी प्लेट्स, है ना। ये जो जितनी भी प्लेट्स है ना, जैसे छोटी प्लेट है कोकस प्लेट, इसके अलावा ये अफ्रीकन प्लेट कितनी बड़ी है, यूरेशियन प्लेट कितनी बड़ी है, तो इन प्लेट्स में ये डिवाइडेड है। इसके अलावा ये जो नाइन्थ में जब आप जाओगे ना, नाइन्थ में जो ज्योग्राफी का आपका सेकंड चैप्टर होगा the physical feature of India, उसमें प्लेट टेक्टोनिक जो थ्योरी है ना उसको आप दोबारा पढ़ोगे यहाँ जा, यहाँ से जाने के बाद, ठीक। तो जो हमारे अर्थ का जो क्रस्ट है ना वो कई सारी प्लेट्स में डिवाइडेड है। और जो ओशन फ्लोर हो या फिर जो कॉन्टिनेंट हो, ओशन फ्लोर जिस इससे पहले वाले चैप्टर में हमने जाना था कि जो समुद्र का जो तल होता है वो ओशन फ्लोर होता है, जो महाद्वीप होते हैं वो कॉन्टिनेंट होता है। तो इससे मिलके क्या बनता है, लिथोस्फेरिक प्लेट्स। अब ये प्लेट्स क्या करती है, धीरे धीरे मूव करती है, साल भर में जैसे मिलीमीटर भी नहीं खिसकती है, बहुत कम, हर साल बहुत कम इनकी स्पीड होती है। पर जब ये मूव करती है ना, तो ये जब मूव करती है तो अर्थ में हलचल होती है, मूवमेंट्स होते हैं। तो ठीक है, देखो, और ये मूव क्यों करती है, जो मोल्टन मैग्मा है ना क्रस्ट के जस्ट नीचे, देखो जो क्रस्ट है ना, क्रस्ट के नीचे मोल्टन मैग्मा है, उसमें मूव करती रहती है। जैसे ये अर्थ है, अर्थ की सबसे ऊपर वाली जो लेयर है वो क्रस्ट है, फिर मेंटल और फिर कोर है। तो ये क्रस्ट है ना, ये क्रस्ट किसके ऊपर मूव करती रहती है, मोल्टन मैग्मा के ऊपर, ठीक। तो अर्थ में दो टाइप के पोर्सेज होते हैं। ये जो अर्थ में मूवमेंट्स होते हैं ना, वो किन किन पोर्स से होते हैं, दो टाइप के पोर्स से। फर्स्ट होता है एंडोजेनिक पोर्स, दूसरा होता है एक्सोजेनिक पोर्स। तो देखो जो अर्थ के इंटीरियर में से, यानी जो अर्थ के अंदर से जो पोर्स लगता है ना, उसको एंडोजेनिक पोर्स बोलते हैं, जिसको अंतर्जातीय शक्ति भी कहते हैं। जबकि जो कोई जो पोर्स बाहर से लगेगा, अर्थ के सरफेस से लगेगा, उसको कहा जाएगा एक्सोजेनिक पोर्स। तो देखो जब इंडोजेनिक पोर्स होता है तो उससे क्या क्या जो लैंड फॉर्म्स है वो क्रिएट होते हैं। जब ये इंडोजेनिक पोर्स अचानक हो जाता है, जब सडन मूवमेंट होते हैं, तो देखो सडन मूवमेंट आएगा तो अर्थक्वेक आएगा, वोल्केनो होगा, लैंडस्लाइड्स होगी, है ना, यानी भूकंप आएगा, और ज्वालामुखी आएगा और भूस्खलन होगा। और अगर ये मूवमेंट धीरे धीरे होता रहेगा इंडोजेनिक फोर्सेज का, तो इससे पता है माउंटेन्स बनेंगे, फोल्ड माउंटेन। जैसे दो प्लेट्स एक दूसरे से टकराएगी ना प्लेट विवर्तनिक में, तो एक प्लेट सबमर्ज हो जाएगी, दूसरी प्लेट ऊपर की तरफ उठना स्टार्ट हो जाएगी, तो इससे क्या बनेंगे, माउंटेन्स बनेंगे, फोल्ड माउंटेन, ठीक। अब इसके बाद आता है एक्सोजेनिक फोर्स। एक्सो का मतलब होता है आउटर, जेनिक का मतलब होता है ओरिजिन, फोर्स का मतलब होता है शक्ति या बल। तो जो बाहर से लगने वाला, अर्थ के सरफेस में लगने वाला जो बल है उसको एक्सोजेनिक फोर्स कहेंगे। तो इसमें जो एक्सोजेनिक पोर्स है उसमें इरोजनल और जो डिपोजनल है ना, ये दोनों बहुत बड़ा रोल करते हैं। तो इसमें देखो कौन रिवर्स से एक्सोजेनिक पोर्स लगते हैं, नदियाँ अपने पानी के साथ कई सारे लैंडफॉर्म्स बनाती है, विंड जो होती है लैंडफॉर्म्स बनाती है, सी वेव्स लैंडफॉर्म बनाती है, ग्लेशियर जो होते हैं वो लैंडफॉर्म बनाते हैं। अब देखो जो हमारा सेकंड फ़र्स्ट पोर्स था वो था इंडोजेनिक। तो इंडो का मतलब ही देख लो यहाँ पे इनसाइड, इनर, और जेनिक का मतलब होता है ओरिजिन यानी उत्पत्ति। तो देखो एंडोजेनिक पोर्स भी दो टाइप के होते हैं। यहाँ देखिए एंडोजेनिक पोर्स भी कितने टाइप के होते हैं, दो टाइप के। एक तो सडन पोर्सेज होता है जो अचानक लग जाता है, और एक होता है डायस्ट्रोपि डायस्टोपोरी डायस्टोपिक पोर्सेज यानी धीरे धीरे लगने वाला पोर्स। तो जब सडन पोर्स होता है तो अर्थक्वेक आता है, वोल्केनो आता है, लैंडस्लाइड्स होते हैं, और जब डायस्टोपिक डायस्ट्रोपिक पोर्सेज लगते हैं तो माउंटेन्स बनते हैं। जैसे फोल्डिंग जो माउंटेन होते हैं ना, वो कौन से पोर्स के कारण बनते हैं, वो बनते हैं इंडोजेनिक में जो डायस्टो डायस्ट्रोपिक जो पोर्स है ना, उससे बिल्डिंग माउंटेन्स बनते हैं। जैसे हमारा हिमालय है ना, इसी पोर्स से बना है। इंडिया में जो हिमालय है ना, वो इसी पोर्स से बना है। जैसे यहाँ पे देखना आप, इसमें ये वाली जो प्लेट है ना, ये इंडो इंडियन प्लेट, ये इंडियन प्लेट कहाँ पे चली गई, यूरेशियन प्लेट के नीचे। तो यहाँ पे कौन सा माउंटेन बना, हिमालय माउंटेन। अब देखो सडन मूवमेंट आता है तो यहाँ पे लिखा हुआ है वोल्केनो आता है, अर्थक्वेक आता है, जिससे अर्थ में कई सारे डिस्ट डिस्ट्रक्शन होते हैं और कई सारी तबाही तबाही होती है। जबकि स्लो मूवमेंट में क्या होता है, फोल्ड माउंटेन का निर्माण होता है। अब देखो एक एक करके देख लेते हैं वोल्केनो। तो देखो जो वोल्केनो एक प्रकार से जो अर्थ का कोई छेद होता है, क्या होता है, एक छेद या फिर कोई वेंट होता है, वेंट जिसके थ्रू जो मेगमा है ना, मोल्टन मेगमा, जो कि कहाँ पे है, अर्थ की क्रस्ट के नीचे, ये किसी छेद के थ्रू जब बाहर आता है ना, तो इसको क्या कहा जाता है, इसको वोल्केनो कहा जाता है। यानी जब मोल्टन मैग्मा मटेरियल जो होते हैं, मोल्टन मटेरियल्स इरप्ट्स होते हैं, इरप्ट्स का मतलब होता है एक साथ पूरी पोर्स के साथ बाहर आते हैं अर्थ के क्रस्ट के नीचे से, तो इसको क्या कहा जाता है, वोल्केनो कहा जाता है। तो देखो वोल्केनो में जो क्रस्ट के नीचे तो मोल्टन मैग्मा होता है, जिसको कहा जाता है मैग्मा चेम्बर। ये देखो यहाँ पे जो क्रस्ट के नीचे जो जहाँ पे मैग्मा होता है ना, जहाँ से लावा निकलता रहता है, तो उस जगह को कहा जाता है मैग्मा चेम्बर। अच्छा, मैग्मा और लावा में भी अंतर देख लीजिए। जो मैग्मा होता है ना, जब तक मैग्मा क्रस्ट के नीचे है, है ना, जब तक मैग्मा अर्थ के अंदर है तब तक उसको मैग्मा कहेंगे। जैसे मैग्मा ऊपर आ जाएगा ज्वालामुखी के थ्रू बाहर, तो इसको कहेंगे लावा। क्या कहेंगे, लावा। तो मैग्मा क्या है, मैग्मा जब तक क्रस्ट के नीचे जो मोल्टन मटेरियल है उसको कहेंगे मैग्मा, और जैसे ये मैग्मा बाहर आ जाएगा इसको कहेंगे लावा। ठीक, तो जो वोल्केनो इरप्शन होता है तो इसके साथ लावा निकलता है, एस निकलती है, गैसेज निकलती है, वेपर निकलती है। और जिससे निकलता है ये, है ना, जिस नाली से, जिस छेद से निकलता है उसको वेंट कहा जाता है, ठीक। और इसके अलावा जहाँ से जो सबसे ऊपर वाला ये जो छोटा सा छेद होता है ना, बिल्कुल जो माउंटेन के ऊपर, इसको क्रेटर कहा जाता है। और जब पता है, जब ये ज्वालामुखी है ना, वो बन के और समाप्त हो जाता है ना, मतलब फूट के समाप्त हो जाता है, और जब वहाँ पे ज्वालामुखी दोबारा नहीं फूटता है तो पता है वहाँ पे पानी भरने से एक झील बन जाती है जिसको क्रेटर लेक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? क्रेटर लेक। तो इस प्रकार से हमने वोल्केनो को पढ़ लिया है। इसके बाद आता है सेकंड अर्थक्वेक। देखो अर्थक्वेक भी क्या होता है कि जो लिथोस्फेरिक जो प्लेट्स हैं, ये ये जो प्लेट्स हैं ना, जब इसमें मूवमेंट होता है किसी भी प्लेट में, कोई सा भी एक मूवमेंट होगा ना, तो उससे क्या होता है, जो अर्थ है ना उसमें कंपन होता है, उसमें क्या होता है, वाइब्रेशन होता है। और जब ये वाइब्रेशन अर्थ के चारों तरफ ट्रेवल करता है, किसी एक जगह से जब वाइब्रेशन स्टार्ट होता है और अर्थ के चारों तरफ चला जाता है, अर्थ के सारे हिस्सों में चला जाता है, अर्थ में घूमता हुआ, तो उसको कहा जाता है अर्थक्वेक, यानी भूकंप उसको कहा जाता है। तो देखो जिस जगह पे वाइब्रेशन स्टार्ट हुआ है, यानी जो हमारी अर्थ है, हमारी अर्थ का जिस, जैसे ये अर्थ है, अर्थ में ये ये हमारा स्कूल है जैतपुर, जैतपुर के आठ किलोमीटर नीचे वाइब्रेशन स्टार्ट हुआ। हमारे जैत Kendriya Vidyalaya Jetpur के आठ किलोमीटर नीचे, बिल्कुल नीचे सेंटर में आठ किलोमीटर नीचे जो वाइब्रेशन है ना वो स्टार्ट होता है, तो उस जगह को कहा जाएगा पोकस। पोकस ऐसी जगह होती है जहाँ से मूवमेंट स्टार्ट होते हैं, वाइब्रेशन स्टार्ट होते हैं, ठीक। अब जैसे वो आठ किलोमीटर की ट्रेवलिंग करके सीधा सबसे पहले हमारे स्कूल के ऊपर आया, यानी जस्ट सबसे पहले उसने कहाँ टच किया, सबसे पहले सबसे नज़दीक उसके पास कौन सी जगह थी वाइब्रेशन के, हमारी स्कूल। तो हमारी स्कूल में जहाँ सबसे पहले अर्थ के क्रस्ट में आएगा वो, यानी अर्थ के सरफेस में सबसे पहले आएगा जिस जगह पे, उसको कहा जाता है एपी सेंटर। तो जहाँ से तो जनरेट होता है उसको फोकस कहा जाता है, और अर्थ के सरफेस में जिस जगह सबसे पहले आता है उसको कहा जाता है एपी सेंटर। और देखो जो अर्थक्वेक है ना, इसको कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है कि अर्थक्वेक आएगा कि नहीं आएगा। वोल्केनो के बारे में तो फिर भी बता देते हैं कि वोल्केनो फट सकता है, इरप्ट हो सकता है, लेकिन जो अर्थक्वेक है ना इसके बारे में कोई भी आ, सही तरीके से प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है। लेकिन फिर भी क्या होता है कि कुछ कॉमन प्रेडिक्शन है जिसमें जैसे जो जानवरों के बिहेवियर से पता लगता है, अगर जानवर डिफरेंट टाइप के बिहेवियर करने लग जाए ना तो अर्थक्वेक की चांसेज होते हैं। वहीं अगर जो पीस होती है, जो पॉन्ड में अगर एजिटेटेड होने लग जाए, आक्रामक होने लग जाए, या फिर जो स्नैक्स जो सांप होते हैं वो सरफेस में आ जाए, तो एक प्रिडिक्शन हो सकती है कि इससे भूकंप आएगा। तो अर्थक्वेक क्या होता है? अर्थ के अंदर जहाँ पे वाइब्रेशन होता है, जिस जगह वाइब्रेशन होता है उस जगह को फोकस कहा जाता है। और जिस जगह पे वाइब्रेशन की पहली वेव आती है, जिस जगह सबसे पहले भूकंप, जहाँ पे सबसे पहले जैसे आठ किलोमीटर नीचे भूकंप उठा और अर्थ सरफेस में इस जगह पहुँचा, तो ये तो फोकस हो गया और ये हो गया एपी सेंटर। इसके बाद देखो अर्थक्वेक को जो होता है ना रिक्टर स्केल में नापा जाता है। रिक्टर स्केल से जो वेव्स होती है ना उनको इस तरीके से देखो, ये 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 जितनी ज़्यादा होती जाएगी ना उतनी उसकी इंटेंसिटी होती जाती है। तो रिक्टर स्केल है ना वो आ, अगर रिक्टर स्केल में दो या दो से कम अगर आता है है ना मेजर में, तो वो लिटिल एक प्रकार से कमज़ोर अर्थक्वेक होगा। अगर पाँच तक आता है, दो से लेके टू से लेके फाइव तक आता है तो उससे डैमेज हो सकता है, ठीक। और अगर सिक्स से ज़्यादा आता है मैग्नीट्यूड उसका, है ना, सिक्स से ज़्यादा अगर मैग्नीट्यूड आ जाता है अर्थक्वेक का तो वो वेरी स्ट्रॉन्ग होता है। और जब सेवन से ऊपर कोई अर्थक्वेक आता है तो मेजर अर्थक्वेक होता है। जैसे टू थाउजेंड जो फोर है, टू थाउजेंड फोर में जो ये आ, ये जो ये इस जगह पे Indo Australian plate, Indian plate और यूरेशियन प्लेट के बीच में एक मूवमेंट हुआ था, तो इससे इस जगह पे अर्थक्वेक आया था जो आठ आठ रिक्टर स्केल में आया था। उसका मैग्नीट्यूड कितना था? आठ था। तो उससे क्या हुआ, सुनामी जनरेट हुई। सुनामी से इंडिया में भी सुनामी आई और कई सारे रीजन में सुनामियाँ चली। देखो जब भूकंप अर्थ जब भूकंप पानी में आता है ना तो उससे सुनामी जनरेट होती है। जब भूकंप समुद्र के अंदर आता है तो जो समुद्र के अंदर जब आएगा, जैसे ये मान लो ये समुद्र है, समुद्र के जो ओशन फ्लोर होता है उसके नीचे जब भूकंप आएगा सबसे पहले कहाँ पे आएगा वो? ओशन फ्लोर में। अब जैसे ये ऊपर इतना सारी पानी है, इतना सारी, तो इस पानी में भी तो वाइब्रेशन होगा। तो जब अर्थ हिलेगी ना इस जगह वाइब्रेशन होगा ना, तो ये जो पानी है ना वो इस तरीके से लहरों के रूप में आगे जाएगा। और फिर ये क्या करता है, जो कोस्ट होते हैं ना किसी भी कंट्री के, वहाँ जाके तबाही मचाता है, ठीक। इसके अलावा जो जो अर्थक्वेक है जिसको स्टडी किया जाता है जिस सब्जेक्ट में, उसका नाम है सिस्मोलॉजी। सिस्मोलॉजी वो सब्जेक्ट है जिसमें अर्थक्वेक है ना उसको स्टडी किया जाता है साइंटिफिक तरीके से। इसके बाद देखो अर्थक्वेक की जो वेव्स है ना वो तीन टाइप की वेव होती है। एक होती है पी वेव जिसको प्राइमरी वेव्स भी कहा जाता है, प्राथमिक तरंगे भी कहा जाता है, ठीक। सेकंड होती है एस, इसको कहा जाता है सेकेंडरी वेव या ट्रांसवर्स वेव। देखो इस तरीके से ये मूवमेंट करती है, ये जो वेव्स होती है, ठीक। इसके बाद थर्ड होती है एल, एल को लव, ये जो लव नाम के कोई व्यक्ति थे उन्होंने इन इन सरफेस जो वेव्स थी इनकी खोज करी थी, तो उनके नाम पे इनको एल वेव्स या सरफेस वेव भी कहा जाता है। तो अर्थक्वेक के तीन टाइप की वेव्स होती है और तीनों ही वेव्स अलग अलग जगह पे ट्रेवल करती है। जैसे जो प्राइमरी वेव्स है ना, ये लिक्विड में और सॉलिड दोनों में ट्रेवल करती है, अर्थ के अंदर पूरी जगह ट्रेवल कर लेती है। जबकि जो यस वेव्स है ना, ये सिर्फ सॉलिड में ही ट्रेवल करती है और सरफेस वेव सरफेस में आ जाती है। और इनमें से सभी जो वेव्स है ना घातक होती है जब अर्थ के सरफेस में पहुंचती है। इसके बाद जो अर्थक्वेक है उससे बचने के कई सारे तरीके हैं, जैसे सेफ स्पॉट, जब भी अर्थ को क्वेक आए तो आपको सेफ स्पॉट में चले जाना है। जैसे जो किचन है, किचन काउंटर या जो टेबल है या डेस्क है ना, उसके नीचे अपने आप को छुपा लेना है। या फिर जैसे जो दीवार होती है, दीवार का जो कॉर्नर होता है, ये वाला कॉर्नर, इस कॉर्नर में अपने आप को लेके चले जाना है। साथ साथ में अपने घर वालों को भी लेके चले जाना है। इसके अलावा जो फायर पैलेसेज हुए या फिर सीमेंसीज हुई या विंडोज़ जो हुए, इनसे हमें थोड़ा दूर रहना चाहिए। मिरर्स और पिक्चर्स जो फ्रेम्स होते हैं इनसे दूर रहना चाहिए, क्योंकि जब ये फूटता है ना तो ये हमें शरीर में इनसे चोट लगने का खतरा बना रहता है। इसके लिए हमें हमेशा प्रिपेयर रहना चाहिए, है ना। हमको खुद को हमारे लेवल पर भी और परिवार के जो लोग हैं उनको भी हमें इसके लिए प्रिपेयर रखना चाहिए, ताकि जब भी अगर कभी अर्थक्वेक आए ना तो अर्थक्वेक की कंडीशन में हम अपने आप को भी बचा लें और परिवार को भी बचा लें। अब देखो, ये तो हो गया हमारा इंडोजेनिक पोर्स। अब जो एक्सोजेनिक पोर्सेज है ना, उसको उसको हम सेकंड वीडियो में स्टडी करेंगे। इस वीडियो में हमने इंडोजेनिक फोर्स को स्टडी किया था, वर्क ऑफ रिवर हुआ, वर्क ऑफ रिवर में ये, और इसके बाद work of sea waves, work of ice, work of wind, work of जो विंड से ये जो बने हुए लैंडफॉर्म्स, इनको हम सेकंड वीडियो में स्टडी करेंगे। ठीक, तो इस वीडियो में जो जो हमने एक बार स्टडी किया है उसका रिवीजन कर लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले तो जो हमने जो लैंड फॉर्म्स बनते हैं वो दो प्रोसेस से बनते हैं, एक एंडोजेनिक पोर्स होता है, एक एक्सोजेनिक पोर्सेज होता है। तो इसके बारे में हमने जाना और ये भी जाना कि जो हमारी अर्थ की क्रस्ट है ना, वो कई सारी प्लेट्स में डिवाइडेड है, और वो किसमें जो मोल्टन मैग्मा है ना अर्थ की क्रस्ट के नीचे, उसके ऊपर फ्लोट करती रहती है। ये कई सारी प्लेट्स रही है ना, ये सारी प्लेट्स हैं। इसके बाद हमने जाना इंडोजेनिक पोर्स। इंडो का मतलब होता है इनसाइड, जेनिक का मतलब होता है ओरिजिन। तो देखो इंडोजेनिक पोर्स भी दो टाइप के होते हैं, एक सडन मूवमेंट जिससे अर्थक्वेक आता है, भूकंप आता है, ज्वालामुखी आता है, लैंडस्लाइड होता है। वहीं जब स्लो मूवमेंट्स होते हैं किसके, एंडोजेनिक पोर्स के, तो इससे क्या बनता है, फोल्डिंग माउंटेन। इसके बाद हमने वोल्केनो के बारे में जाना। जब अर्थ के सरफेस में जब सडनली इरप्शन होता है किसका, मोल्टन मटेरियल्स का, तो उसको कहा जाता है ज्वालामुखी या वोल्केनो। वोल्केनो में क्रस्ट के नीचे मैग्मा चेम्बर होता है जहाँ पे मैग्मा होता है, और जब मैग्मा सरफेस में आ जाता है गैसेज और एस के साथ, तो इसको कहा जाता है लावा। इस जहाँ से निकलता है उस जगह को क्रेटर कहा जाता है, और एक नली जो होती है, एक जो पूरा छेद होता है मैग्मा चेम्बर तक, उसको कहा जाता है वेंट। इसके बाद हमने अर्थक्वेक को जाना। जब लिथोस्फेरिक जो प्लेट्स होती है उसमें जो सडन मूवमेंट्स आता है या वाइब्रेशन होता है तो उसको अर्थक्वेक कहा जाता है। और जिस जगह ये वाइब्रेशन स्टार्ट होता है उस जगह को कहा जाता है फोकस, और सबसे पहले जिस जगह पहुंचता है उसको कहते हैं एपी सेंटर। इसके बाद अर्थक्वेक को हम रिक्टर स्केल से नापते हैं।
इसके बाद हमने अर्थक्वेक की जो वेव्स हैं, पी वेव्स जो प्राइमरी वेव्स है, एस वेव जो सेकेंडरी वेव है, एल वेव मतलब जो लव वेव है, इनको हमने स्टडी किया। इसके बाद हमने जो अर्थक्वेक के समय में जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट के जो मेजरमेंट हमें लेने चाहिए वो हमने किए, जैसे कि हमें सेफ स्पॉट की खोज करनी चाहिए जहाँ हमें सुरक्षा प्राप्त हो, भूकंप आए। कुछ चीज़ों से हमें दूर रहना चाहिए, फायर से, जो कांच जैसी चीज़ें हैं उनसे, और हमें हमेशा प्रिपेयर रहना चाहिए। इसके बाद जो एक्सोजेनिक पोर्स होगा इसको हम नेक्स्ट वीडियो में जो स्टडी करेंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस चैप्टर का चैप्टर नंबर जो थ्री है, आवर चेंजिंग अर्थ, इसका ये पहला वीडियो था। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.